नमस्कार दोस्तों, मैं योगेंद्र प्रताप स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel पर। और आज हम लोग देखेंगे प्रॉफिट एंड लॉस का चौथा पार्ट। इस चौथे पार्ट में हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करेंगे। और अगर आप लोग मेरा पहला वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ जाके आप लोग शुरू के 3 वीडियो, स्टार्ट के 3 वीडियो देखिए, तब आप लोग को चीज़ें समझ में आएंगी। और आज हम लोग कुछ बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं जिनका आंसर हम लोग विद इन सेकंड में ले आने की कोशिश करेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। पिछले कुछ दिनों से हमारा वीडियो नहीं आ पा रहा था, हमारे चैनल पर एक छोटी सी स्ट्राइक चल रही थी और वो कंप्लीट हो गई है। अब वीडियो रेगुलर आप लोगों को मिलता रहेगा, हफ्ते में 3-4 वीडियो आप लोगों के लिए प्रोवाइड कराता रहूँगा। तो चलिए, पहला क्वेश्चन आप लोग के सामने स्क्रीन पर रहा। करा किसी वस्तु को रुपये 436 में बेचने पर उतनी ही हानि होती है जितना कि उस वस्तु को 464 रुपये में बेचने से लाभ होता है। कह रहा है कि किसी वस्तु को 436 रुपये में बेचने पर उतनी ही हानि होती है जितना कि उस वस्तु को 464 रुपये में बेचने से लाभ होता है। तो कह रहा वस्तु का सीपी बताइए। वस्तु का सीपी हमसे पूछ रहा है। अब देखिए, इसमें वस्तु का सीपी हमसे पूछ रहा है, मान ले रहे हैं ऐसे क्या पूछ रहा है, वस्तु का सीपी। यहाँ लिख दे रहे हैं हम लोग सीपी। इसके दो एसपी हैं। एसपी मतलब सेलिंग प्राइस, यानी एक बार क्या कर रहा है 436 रुपये में यहाँ पे बेच रहा है, कितने में, 436 रुपीज। और एक बार क्या कर रहा है 464 रुपये में बेच रहा है, कितने में बेच रहा है, 464, यानी 464 रुपये में बेच रहा है। ये हो गया हमारे पास SP1, ये हो गया SP2। अब देखिए इस जगह हमसे क्या कहा है, कंडीशन लगाया है, कह रहा है कि अगर इसको 436 रुपये में बेचने पे यदि 20 रुपए की लाभ हो रही है, वस्तु को 436 रुपए में बेचने पे यदि 20 रुपए का लाभ हो रही, सॉरी हानि हो रही है, तो 20 रुपए का लाभ होगा अगर उसी वस्तु को 464 रुपए में बेचा जाए। यानी जो होगा हानि और लाभ क्या हो रहा है, बराबर हो रहा है। अगर यहाँ पे हानि 30 रुपए का होगा तो यहाँ पे भी लाभ क्या होगा, 30 रुपए का होगा। हानि और लाभ क्या होगा, दोनों कंडीशन में बराबर होगा। अब देखिए मैं आप लोगों से कहूँ हानि और लाभ का रेशियो बताइए तो कितना होगा, तो आप सभी लोग जानते हो। अगर इसका हम लोग रेशियो निकालेंगे तो क्या होगा, 1:1 होगा क्या। अब 1:1 कैसे है आप लोग समझ रहे हैं, अगर नहीं समझ में आ रहा है तो हमें बताइए। अगर ये 30:30 है तो यही तो होगा ना 1:1। अगर ये 20:20 होगा तो यही तो होगा 20:20, मतलब हो जाएगा 1:1। अगर 40:40, उसमें दिया नहीं कितना लाभ हो रहा है कितना हानि हो रहा है, लेकिन कह रहा है कि दोनों लाभ और हानि क्या हो रहा है, बराबर हो रहा है। यानी अगर हम लोग ओवरऑल इसमें डिफरेंट देखें, 1 रुपए का लाभ 1 रुपए का हानि, यानी 2 रुपए का क्या हुआ, डिफरेंट होगा, जो होगा ओवरऑल डिफरेंट होगा।
क्या ये 2 रुपए का डिफरेंट है? लेकिन एग्जैक्ट में 2 रुपए का डिफरेंट नहीं है। एग्जैक्ट में कितने का डिफरेंट है तो आप लोग देखेंगे 464 में से अगर 436 माइनस करेंगे तो 28 रुपए का क्या है डिफरेंट आ रहा है। यानी कहीं ना कहीं जो ये 2 यूनिट है, 2 यूनिट का मान दिया है 28 रुपए, तो 1 यूनिट का मान कितना होगा, 14 रुपए होगा क्या? यानी ये कितने गुना ज्यादा है, 14 गुना ज्यादा, यानी 28 रुपया है। तो जो ये होगा इसका भी मान रेशियो में क्या हो जाएगा, 14 से गुणा कराएंगे, इसका भी मान कितना हो जाएगा, 14 हो जाएगा। अब इसका भी मान क्या हो जाएगा, 14 हो जाएगा। यानी उस वस्तु को अगर 436 रुपये में बेचा जा रहा है तो 14 रुपये की हानि हो रही है। अगर उस वस्तु को 464 रुपये में बेचा जा रहा है तब भी 14 रुपये का क्या होगा, लाभ होगा। एक क्वेश्चन के डेटा के अकॉर्डिंग हमारे पास निकल के आया है। अब हमसे क्या पूछ रहा है, कह रहा है सीपी बताइए। तो सीपी क्या होगा, जब भी किसी वस्तु का, अगर किसी वस्तु के हानि होती है तो सीपी क्या होता है, यहाँ पे जो होता है एसपी 436 प्लस जो हानि हुई होती है, 14 रुपये हानि हुई है ना, एक नहीं ये 14 है, अपने आप से 14 गुना ज्यादा है यानी 14 होगा। 436 में 14 ऐड कर दीजिए, कितना आ जाएगा, 450 रुपये क्या हो जाएगा, वस्तु की सीपी रही होगी। अब इसी को अगर हम लोग इधर से निकालना चाहें तो 464 में हम लोग माइनस कर देंगे 14, तब कितना आ जाएगा, 450 रुपये सीपी आ जाएगी। यानी सीपी कितनी हो रही है इस वस्तु की, 450 रुपये। यहाँ से भी 450 आएगा, यहाँ से भी 450 आएगा। लेकिन क्या होगा, जब भी वस्तु का क्या हो रहा है, किसी भी वस्तु को अगर लाभ पे बेचा जा रहा है तो जो सीपी आती है क्या होता है हमारे पास, एसपी माइनस प्रॉफिट। अगर हानि पे बेचा जाता है तो क्या होता है, एसपी प्लस जो होता है हानि। यही क्या होता है, सीपी का फार्मूला होता है। आप लोग को चीज़ें समझ में आ गई, कुछ नहीं करना है। आप लोग समझ रहे होंगे कि एक कह रहा है अगर 3 रुपये का लाभ हो रहा है तो 3 रुपये का हानि, अगर यहाँ पे 3 रुपये का हानि हो रहा है तो यहाँ पे 3 रुपये का लाभ। ये दिया नहीं है, हम कुछ भी मान सकते हैं, लेकिन इनका रेशियो हमेशा क्या आएगा, 1:1 ही आएगा। रेशियो क्या आएगा, जितने का इसमें लाभ हो हानि हो रहा है उतने का लाभ भी होगा, तो 1:1। अगर हम लोग टोटल डिफरेंस देखें तो 2 यूनिट का डिफरेंट आ रहा है, लेकिन ये 2 नहीं है। आप देखेंगे रियल में क्या 2 है, नहीं है भैया। 436 में 464 में अगर 436 माइनस करेंगे तो 28 होगा। कितना होगा, 28 होगा। तो यानी क्या हो, एक की वैल्यू 14 आ गई। जब 2 की वैल्यू 28 तो एक की वैल्यू कितनी आ गई, 14। तो सीपी का मान आ जाए 436 प्लस 14 450 रुपया। यहाँ तक आप लोग को समझ में आ गया होगा। चलिए चलते हैं हम लोग अपने अगले क्वेश्चन पर। सेकंड क्वेश्चन क्या है हमारे पास, कह रहा है एक दुकानदार किसी वस्तु को 445 रुपए में, सॉरी 450 रुपए में बेचने पर जितनी हानि होती है एक दुकानदार को किसी वस्तु को 450 रुपये में बेचने पर जितनी हानि होती है उससे दोगुना लाभ होता है यदि वस्तु को 900 रुपये में बेचा जाता है तो। वस्तु की सीपी हमसे पूछ रहा है। इसमें भी क्या पूछ रहा है, सीपी ही पूछ रहा है। ये क्वेश्चन नंबर क्या हमारे पास सेकंड है। तो इसमें सीपी हम लोग यहाँ पे ले ले रहे हैं, कुछ वस्तु की सीपी रही होगी। इसमें पहले सेलिंग प्राइस दिया है 450 रुपये, कितना दिया है 450 रुपया। अब आप लोग इस क्वेश्चन का आंसर आप लोग अपने से निकालने की कोशिश कीजिए। इधर कितना कह रहा है, कितनी बेच रहा है, कितने में बेच रहा है, 900 रुपये में। यानी SP1 की वैल्यू कितनी है 450 और SP2 की वैल्यू कितनी है 900 रुपये। अब यहाँ पे देखेंगे तो आप लोग कह रहा है कि अगर उसको 450 में बेचा जा रहा है तो जो अगर 900 में बेचा जा रहा है, तो जो ये 450 में बेचा जा रहा है तो 1 रुपये का अगर हानि होगी तो यहाँ पे अगर 900 में बेचा जाएगा तो 2 रुपये का लाभ होगा। यानी हानि का लाभ जो होगा हानि से क्या होगा, दोगुना होगा। अगर यहाँ 10 रुपए की हानि हुई होगी अगर 450 में बेचने पर, तो यहाँ 20 रुपए का क्या होगा, लाभ रहा होगा 900 रुपये में बेचने पर। यहाँ अगर 40 रुपए की हानि रही होगी तो यहाँ क्या होगा, 80 रुपए का क्या होगा, लाभ रहा होगा। यहाँ अगर 100 रुपए की हानि रही होगी तो यहाँ 200 रुपए का क्या होगा, लाभ होगा। यानी हानि लाभ क्या होगा, हानि से हमेशा दोगुना होगा इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। अब मैं आप लोगों से कहूँ इसका रेशियो बताइए, तो रेशियो क्या निकलेगा हमेशा 1:2, 1:2, यानी इसका मान क्या आ जाएगा 1:2। हानि और लाभ का जो रेशियो निकलेगा, अनुपात निकलेगा 1:2 निकलेगा। अब टोटल डिफरेंट हम लोग देखेंगे 1 और 2, यहाँ से यहाँ तक कितने का डिफरेंट हो जाएगा, 3 का डिफरेंट हो जाएगा। लेकिन एक्चुअल में वास्तविक में क्या 3 का डिफरेंट है, तो आप लोग देखेंगे नहीं भैया, यहाँ से लेकर यहाँ तक कितने का डिफरेंट है, 450 रुपए का डिफरेंट है। कितने का है, 450। अगर 900 में से हम लोग 450 माइनस करेंगे तो 450 ही तो बचेगा। यानी 3 यूनिट की वैल्यू कितनी है 450, तो 1 यूनिट की वैल्यू कितनी होगी, तो ये हो जाएगा 150। तो जैसे ही ऐसा समझिए 3 नहीं है 450 रुपये, कह रहा है कि 3 नहीं है 450 है, तो ये कितने गुना ज़्यादा है, 150 गुना ज़्यादा, तो ये भी क्या होगा अपने आप से 150 गुना ज़्यादा होगा, यानी इसका मान 150 रुपये रहा होगा। ये क्या हो जाएगा अपने आप से 300, 150 गुना ज़्यादा, यानी 300 रुपये रहा होगा। अगर वस्तु में हमसे सीपी पूछ रहा है तो सीपी आराम से निकाल सकते हैं। सीपी बराबर क्या हो जाएगा 450, अगर हानि हो रही तो हानि वाले को ऐड कर देते हैं 150, कितना आ जाएगा 600। वस्तु की सीपी आ गई 600। अगर यहाँ से निकालना चाहते हैं तो सीपी हम लोग क्या करेंगे, प्रॉफिट हुआ रहा है तो 900 में से हम लोग कितना माइनस करेंगे 300, कितना आ जाएगा सीपी 600 रुपये यहाँ से भी आ जाएगा। शायद आप लोगों को अब अच्छे तरीके से समझ में आ गया हो, कोई डाउट ना रहा हो। तो चलिए हम चलते हैं अपने क्वेश्चन सेकंड पर, सॉरी थर्ड पर।
अगला क्वेश्चन ध्यान से समझिएगा। करा किसी किताब को 69 रुपए में बेचने पर जितना लाभ होता है उससे दोगुना लाभ उससे 78 रुपए में बेचने से होता है। किसी किताब को अगर 69 रुपए में बेचने पर जितना लाभ होता है उससे दोगुना लाभ होता है उसे 78 रुपए में बेचने पर। करा उस वस्तु का क्रय मूल्य बताइए, यानी सीपी हमसे पूछ रहा है। आप देखिए इसमें भी हमसे क्या कर रहा है, सीपी पूछ रहा है, लेकिन यहाँ पे दोनों जगह लाभ हो रहा था। अभी तक हम लोग दो क्वेश्चन जो सॉल्व किए हैं, एक जगह प्रॉफिट हो रहा था, एक जगह लॉस हो रहा था, या फिर एक जगह लॉस हो रहा था, दूसरे में क्या हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा था। यहाँ दोनों कंडीशन में क्या हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है। कह रहा एक बार बेच रहा है 69 में, दूसरी बार बेच रहा है कितने में बेच रहा है, 78 रुपीज में। एक बार कितने में बेच रहा है, 69 में, यानी 69 रुपये में। एक बार में कितने बेच रहा है, 78 रुपये में। कह रहा अगर यहाँ पे 1 रुपये का लाभ रहा होगा तो यहाँ 2 रुपये का लाभ होगा। यहाँ पे अगर 3 रुपये का लाभ रहा होगा, यहाँ पे 6 रुपये का लाभ होगा। वो क्वेश्चन में ही बोल रहा है कि जो लाभ हो रहा है यहाँ 78 रुपये में बेचने पे जो लाभ हो रहा है 69 रुपये में बेचने के लाभ से कितना हो रहा है, 2 गुना हो रहा है। यहाँ अगर 5 रुपये रहा होगा लाभ तो यहाँ कितना होगा, 10 रुपये लाभ होगा। मैं अगर आप लोगों से कहूँ इसका रेशियो निकालेंगे तो हमेशा क्या आएगा, 1:2 आएगा। अगर इसका मान 1 होगा तो इसका मान क्या हो जाएगा, दोनों जगह लाभ का जो रेशियो आएगा 1:2 आएगा। अब आप लोग हमें बताइए, अगर किसी वस्तु को हम लोग बेच रहे हैं, उसका हमें सीपी नहीं मालूम है, कॉस्ट प्राइस नहीं मालूम है, 69 रुपये में बेच रहे हैं, 1 रुपये का लाभ हो रहा है, तो उसे 78 रुपये में बेचने पर कह रहा है 2 रुपये का लाभ होगा। तो ये चीज़ हमें बताइए, क्या ये 69 से 78 रुपये की वैल्यू हम लोग निकाल सकते हैं क्या? तो आप लोग सही बताओगे, हाँ निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इसका मान कितना होगा, 1। भाई कितना लाभ हुआ होगा, 1 यूनिट का लाभ हुआ होगा, 1 यूनिट का लाभ हुआ होगा ना। तो अगर हम लोग इस क्वेश्चन को ध्यान से देखें तो कह रहा है कि 1 यूनिट का लाभ नहीं हुआ रहा है, हमें बताइए कितने का हुआ होगा, 9 रुपये का हुआ है। एक्चुअल में कितना हुआ है, 9 रुपये का हुआ है। या फिर ये समझ लीजिए, मैं आप लोगों से पहले जब शुरू के दो तीन वीडियो जो हैं हमारे पास, आप लोग जरूर देखिए उनको, तब आप लोगों को ज़्यादा समझ में आ जाएगा। मैंने आप लोगों को बताया था अगर कहीं पे प्रॉफिट और प्रॉफिट हो रहा है, कहीं पे प्रॉफिट और लॉस हो रहा है तो तुरंत दोनों को ऐड कर दीजिए। कहीं पे प्रॉफिट और प्रॉफिट हो रहा है तो बड़ी वाली में से छोटी वाली माइनस कर दीजिए वैल्यू, और जो उसका डिफरेंट आएगा वही क्या आ जाएगा, मान आ जाएगा। तो यहाँ पे दोनों जगह क्या हो रहा है, लाभ हो रहा है। हम 2 में से 1 माइनस करेंगे, 78 में से और हम लोग 69 माइनस करेंगे, कितना आ जाएगा, 9। यानी 1 यूनिट की वैल्यू कितनी हो गई, 9 रुपीज। तो यानी अब हमें मालूम हो गया कि ये भी क्या हो जाएगा, 9 रुपया हो जाएगा। एक नहीं है, ये 9 रुपये है। अगर किसी वस्तु को हम लोग 69 रुपये में बेच रहे हैं, उस पर हम 9 रुपये का लाभ ले रहे हैं, तो वस्तु का सीपी कितना होगा? तो आप सभी लोग जानते हो कितना होगा। हम लोग क्या करेंगे, 69 में से 9 माइनस कर देंगे, सीपी बराबर कितना आ जाएगा हमारे पास, सीपी बराबर आ जाएगा 60 रुपया, यानी सीपी कितना आ गया, 60 आ गया। या फिर आप लोग यहाँ से भी निकाल सकते हो, 78 रुपये में से दो ये हो जाएगा, 2 गुणित 9 हो जाएगा ना, इसका मान कितना आ जाएगा 18। 78 रुपये में से हम लोग माइनस कर सकते हैं 18, सीपी हमारे पास कितना आ जाएगा 60 रुपये, यहाँ आपसे भी आ जाएगी, कोई दिक्कत नहीं होगी। और आप लोग जिससे भी निकालना चाहें आराम से निकाल सकते हैं। चलिए हम चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर 4 पर। देखिए क्वेश्चन नंबर 4 क्या कह रहा है, एक दुकानदार 11 नींबू 10 रुपए में खरीदता है और 11 रुपए में 10 नींबू बेचता है, तो 42 रुपए का लाभ कमाने के लिए उसे कुल कितने नींबू बेचने होंगे? उसे कुल कितने नींबू बेचने होंगे, उसे 42 रुपए का लाभ कमाना है। अब देखिए इस क्वेश्चन का मैं आप लोग को दो मेथड दूंगा, आप लोग देखेंगे सबसे स्ट्रांग मेथड कैसे हम लोग क्वेश्चन को सॉल्व कर रहे हैं। सबसे पहले मेथड क्या हो जाएगा 1, ध्यान से देखिए, यहाँ पे लिख दीजिए पहले क्वांटिटी। क्वांटिटी मतलब क्या हो जाएगा संख्या, इधर क्या हो जाएगा प्राइस, यानी कितना ले रहा है, मूल्य कितना ले रहा है। कह रहा है हमारे पास, कह रहा है 11 नींबू 10 रुपए में खरीदता है, यानी 11 नींबू सीपी खरीदता है 10 रुपया में। हमसे कह रहा है कि फिर बेच कितने में रहा है, 10 नींबू 11 रुपए में बेच रहा है। अब हमसे कह रहा है कि इसको प्रॉफिट या लॉस कितने परसेंट का प्रॉफिट और लॉस हुआ, 42 रुपए में, सॉरी क्या कह रहा है, 42 रुपए लाभ कमाने के लिए उसे कुल कितने नींबू बेचने होंगे। अच्छा हमें एक चीज बताइए आप लोग, अगर 11 नींबू 10 रुपए में खरीदा जा रहा है तो एक नींबू कितने में खरीदा जाएगा, तो एक नींबू कितने में खरीदा जाएगा, तो आप सभी लोग जानते हो 10/11 रुपए में। और यहाँ पे एक नींबू कितने में बेचा जाएगा, तो आप सभी लोग जानते हो कितने में बेचा जाएगा, एक नींबू 11/10 रुपए में। निकाल सकते हो ना भैया, कोई दिक्कत नहीं। मैं आप लोगों से कहूँ कि अगर 11 नींबू 10 रुपए में खरीदे जा रहे हैं तो एक नींबू कितने रुपए में खरीदा जाएगा, तो इधर हो जाएगा 10/11 रुपए में। यही तो सिंपल यहाँ पे लिखा हूँ मैं, कुछ एक्स्ट्रा थोड़ी ना लिखा हूँ, यही चीज तो यहाँ पे लिखा हूँ मैं। अब आप लोग सोच रहे होंगे यहाँ पे 11 है यहाँ पे 10 है, तो हम क्या कर ले रहे हैं, इसको हर को क्या कर दे रहे हैं, इसके हर को गायब कर दे रहे हैं। तो हर को गायब करने के लिए हम क्या कर रहे हैं, दोनों जगह का मिला के एलसीएम ले ले रहे हैं। 11 और 10 का एलसीएम कितना होता है, 110। अच्छा 110 क्या है आप लोग जानते हो, 110 क्या है, नींबू की संख्या है। 110 क्या है, नींबू की संख्या। यहाँ पे भी 110 ले ले रहे हैं, ये नींबू की संख्या 110 ले रहे हैं। तो यहाँ से 1 0 1 0 कैंसिल हो जाएगा, यहाँ से क्या हो जाएगा, सॉरी ये क्या हो जाएगा हमारे पास 11 का नाम 11, यानी ये आ जाएगा सीपी हमारे पास आ जाएगा 100 और एसपी कितना आ जाएगा 121।
यानी 100 रुपये का हमारे जेब 100 रुपये क्या हो रही है, हमारे जेब से कितनी जा रही है, 100 रुपये, और आ रही है कितनी, SP, यानी 121 रुपये। तो प्रॉफिट कितने का हुआ होगा, 21 रुपये का हुआ होगा। ये कब हुआ होगा, जब हम लोग क्या करेंगे, 110 नींबू बेचेंगे तब। कब हुआ होगा, जब 110 नींबू बेचेंगे तब। लेकिन क्वेश्चन में हमसे कह रहा है भैया आप लोगों को 21 रुपये लाभ नहीं कमाना है, आप लोगों को 42 रुपये कमाना है, तो कितने गुना ज़्यादा, 2 गुना ज़्यादा। तो ये भी क्या हो जाएगा, अपने आप से 110 ना होगा, 2 गुना ज़्यादा कितना हो जाएगा, 220 नींबू हो जाएगा। कितना हो जाएगा, 220 नींबू। और यही क्या होगा, इस प्रश्न का उत्तर होगा। समझ में आया? कुछ नहीं करना है, ध्यान से देखिएगा। अगर कह रहा है 11 नींबू 10 रुपए में खरीद रहा है, एक नींबू खरीदेगा 10/11 रुपए में, 10 नींबू 11 रुपए में बेच रहा है तो एक नींबू बेचेगा 11/10 रुपए में। अब दोनों जगह हम लोग क्या कर ले रहे हैं, नींबू की संख्या बराबर कर दे रहे हैं। अच्छा, नींबू की संख्या बराबर किस लिए कर रहे हैं जानते हैं? हमें कैसे, जब तक हमें नहीं पता जितने नींबू हमने खरीदा, मान लो 10 नींबू खरीदा, जब तक 10 नींबू बेचेंगे नहीं तब तक पता थोड़ी ना चलेगा हमें कितने रुपए का प्रॉफिट हुआ है, फिर कितने रुपए का लॉस हुआ। तो इसीलिए 110 से यहाँ गुणा कर दिए, 110 से यहाँ गुणा कर दिए, फिर क्या हुआ, सब सामने आ गया, आप लोगों को कुछ करने की जरूरत ही नहीं है। तो चलिए इसका हम लोग सेकंड मेथड देखते हैं। देखिए सेकंड मेथड में हमें क्या करना है, इसमें भी हमें क्या लिखना है, क्वांटिटी, इसमें भी क्या लिखना है हमें, प्राइस। इधर हमारे पास क्या हो रहा है, सीपी, इधर क्या हो रहा है, एसपी। कह रहा है कि 11 नींबू 10 रुपए में खरीद रहा है, 10 रुपए में खरीद रहा है, और हमारे पास बेच कितना रहा है, 10 नींबू 11 रुपए में। हमसे कह रहा है कि उसे 42 रुपये लाभ कमाने के लिए कितने नींबू बेचने होंगे। अच्छा, हमें एक चीज़ बताइए, मैं आप लोगों से पहले बता चुका हूँ कि अगर हमें प्रॉफिट एंड लॉस निकालना है तो कब तक हम नहीं निकाल सकते, जब तक हम किसी भी अमाउंट को नहीं जान सकते हैं, यानी नींबू कितने नींबुओं की संख्या रही होगी। अब इसमें कह रहा है कि अगर हम लोग कह रहा है कि लाभ निकालना है, लाभ निकालना है, तो लाभ निकालने के लिए हम आप लोगों से कह रहे हैं कि हमें कैसे पता चलेगा तब तक कि जब तक हमें ये नहीं पता चलेगा कि नींबुओं की संख्या कितनी रही होगी। जैसे हम आप 10 नींबू खरीदे हैं, 10 नींबू जब तक बेचेंगे नहीं तब तक पता नहीं चलेगा हमें कितना रुपए का लाभ हुआ है। तो नींबुओं की संख्या हम क्या कर ले रहे हैं, बराबर कर ले रहे हैं। तो यहाँ पे हम क्या कर ले रहे हैं, नींबुओं की संख्या इधर 11 से गुणा कर दे रहे हैं, इधर भी 11 से गुणा करेंगे, भाई रेशियो है तो इधर भी गुणा करना पड़ेगा। इधर 10 से गुणा करेंगे, इधर भी क्या करेंगे हम लोग, 10 से गुणा कर देंगे।
दोनों जगह 10 से गुणा होगा ना। अगर यहाँ 11, ये नींबुओं की संख्या हम क्या कर रहे हैं, बराबर कर रहे हैं, तो आप लोग देखेंगे तो ये हमारे पास कितना आ जाएगा 100, ये कितना हो जाएगा 121। ये कब होगा, जब हम लोग 110 नींबू बेचेंगे, यानी 100 रुपये हमारे पास आए, 100 रुपये हमारे जेब से जाएगा, आएगा कितना 121 रुपये हमारे जेब में आएगा। तो 21 रुपये का क्या होगा, प्रॉफिट होगा। लेकिन क्वेश्चन में कह रहा हमें 21 रुपये का प्रॉफिट नहीं चाहिए, 42 रुपये का प्रॉफिट चाहिए, तो कितने गुना ज़्यादा हो जाएगा, 2 गुना ज़्यादा। तो जो नींबू होगा हमें 110 नहीं बेचना पड़ेगा, ये भी 2 गुना ज़्यादा, यानी 220 नींबू क्या करना पड़ेगा, सेल करना पड़ेगा, यानी बेचना पड़ेगा। यहाँ तक आप लोग को समझ में आ गया। तो चलिए हम लोग चलते हैं अपने क्वेश्चन नंबर 5 पर। क्वेश्चन नंबर 5 क्या है, राहुल ने 34 रुपये में 8 की दर से संतरे खरीदे और उन्हें 57 रुपये में 12 की दर से बेचा हो, तो 45 रुपये का लाभ कमाने के लिए उसे कुल कितने संतरे बेचने होंगे। राहुल ने 34 रुपये में 8 की दर से, इसमें भी हमें क्या करना है, क्वांटिटी लिख देना है एक साइड, एक साइड क्या लिख देना है, प्राइस। इधर हमारे पास सीपी होगा, इधर हमारे पास क्या होगा, एसपी होगा। कह रहा है कि राहुल ने 34 रुपए में 8 की दर से, यानी क्या हो रहा है, 34 रुपए में 8 की दर से संतरे खरीदे, यानी 34 रुपए में 8 संतरे खरीदे, और बेच कितने में रहा है, 57 रुपए में 12 संतरे, 57 रुपए में 12 संतरे बेच रहा है। अब फिर हमसे पूछ रहा है कि उसे कुल कितने संतरे बेचने होंगे 45 रुपए का लाभ कमाने के लिए। और लाभ के लिए हम आप लोगों से बार बार कह रहे हैं, जब तक हमें संतरों की संख्या बराबर करनी पड़ेगी। क्यों बराबर करनी पड़ेगी? इसीलिए कि हमें कैसे मालूम चलेगा कि हमें लाभ हुआ है। जैसे मैं आप लोगों से कह रहा हूँ कि 20 संतरा मैं खरीदा हूँ, 20 संतरा 20 रुपये खरीदा हूँ, जब तक 20 संतरे बेचेंगे नहीं तब तक पता थोड़ी ना चलेगा कि हमें कितने रुपए का लाभ हुआ, कितने रुपए का हानि हुआ। तो यहाँ पर हम लोग क्या करेंगे, इसकी क्वांटिटी क्या कर लेंगे, संतरे की बराबर कर लेंगे। तो यहाँ 3 से गुणा कर दे रहे हैं, तो इधर भी क्या करना पड़ेगा, 3 से गुणा करना पड़ेगा। इधर हमें कितना गुणा करना पड़ेगा, 2 से, तो इधर भी क्या कितना गुणा करना पड़ेगा, 2 से। तो इधर हो जाएगा 8 3 24, यानी 24। ये 24 संतरे क्या हो गए, संतरों की संख्या कितनी हो गई, 24 हो गई। लेकिन प्राइस हमारे पास 34 थी, यहाँ कितना होगा, 102। 102 रुपये हमारे जेब से चले गए और आए कितने, आए कितने भैया, 114, 57 दूना 114 रुपये। हमारे जेब से कितने गए, 102 रुपये, और आए कितने, 114 रुपये। तो बेनिफिट कितने हुआ, 12 का। अब क्वेश्चन में हमसे कह रहा है 12 नहीं हमें चाहिए, 12 रुपये का फायदा नहीं चाहिए, 45 रुपये का फायदा चाहिए। तो मैं आप लोगों से कहूँ कि कितने गुना ज़्यादा है, तो आप लोग यहाँ पे डर जाओगे कि ये 45 कैसे आएगा। तो क्या कर लीजिए, 45/12 कर दीजिए, इतने गुना ज़्यादा है। अगर 12 गुणित 45/12 करेंगे ना तो आ जाएगा 45, वही आ जाएगा। तो 45/12 गुना होगा। तब ये संतरे की भी जो संतरों की संख्या है 24 न होकर अपने आप से क्या होगी, 45/12 गुना ज़्यादा होगी। तो हमारे पास हो जाएगा 24 गुणित 45 बटे 12, 12 दूना 24 कितना आ जाएगा, 45 दूना 90। संतरों की संख्या कितनी हो जाएगी, 90 हो जाएगी। यहाँ तक आप लोगों को समझ में आ गया। अब चलिए चलते हैं हम लोग अपने क्वेश्चन नंबर 6 पर। क्वेश्चन नंबर 6 क्या कह रहा है हमारे पास, किसी वस्तु को 40% लाभ पर बेचा जा रहा है, यदि उसे विक्रय मूल्य के 3 गुना मूल्य पर बेचा जाए तो कितने प्रतिशत का लाभ होगा। किसी वस्तु को 40% लाभ पर बेचा जा रहा है, यदि उसे विक्रय मूल्य के 3 गुना मूल्य पर बेचा जाए तो कितने प्रतिशत का लाभ होगा। अब देखिए इस क्वेश्चन को हम लोग कैसे सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन नंबर कितना हमारे पास, 6 है ना, हाँ 6, क्वेश्चन नंबर 6 है। क्वेश्चन में हमें ये नहीं दिया है कि सीपी नहीं दिया है, तो सीपी हमेशा हम लोग क्या मानते हैं, 100%। कितना मानते हैं, 100%, 100%। अब कह रहा है कि उसको 40% लाभ पे बेचा जा रहा है, तो 100 का 40% यानी कितना हो जाएगा, 140% पे क्या होगा, बेचा जाएगा। 140% पे क्या होगा, बेचा जाएगा। लेकिन कह रहा है कि उसके 3 गुना मूल्य पर बेचा जा रहा है। 140% के भी 3 गुना मूल्य पर बेचा जा रहा है, तो 3 से गुणा करेंगे, 3 को 0, 3 चौक 12, 3 का 9, 3 1 4, यानी 420% पे बेचा जाएगा। या फिर ऐसे समझ लीजिए आप लोग 420 रुपये पे बेचा जाएगा। और वस्तु की सीपी कितना है, 100 रुपीज है। तब अब हमसे क्वेश्चन में कह रहा है कि आप लोग बताइए कितने रुपए का टोटल लाभ होगा। 100 रुपए की चीज थी, 420 में बेची गई, तो कितने रुपए का लाभ हुआ, 320 रुपया में। और 320 लाभ कितने, 320 लाभ हुआ है 100 पे, परसेंटेज के लिए 100 से गुणा करा देंगे हम लोग, कितना आ जाएगा, 320% का क्या होगा, लाभ होगा। यही प्रश्न का उत्तर होगा। यही क्या होगा, प्रश्न का उत्तर होगा। बताइए आप लोग को कोई डाउट है? नहीं है। तो आगे के जो दो क्वेश्चन है 7 और 8, आप लोग इन क्वेश्चनों का आंसर कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। क्वेश्चन आप लोग के सामने शो हो रहे हैं। और एक चीज़ आप लोगों से और रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग ये वीडियो अच्छा लग रहा है तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए और लाइक कर दीजिए। और आप लोग को कहीं भी डाउट है तो प्लीज़ जाके कमेंट कीजिए, बताइए यहाँ पे सर जी नहीं समझ में आ रहा है, यहाँ पे नहीं समझ में आ रहा है, आप समझाइए, मैं आप लोगों को बेहतर तरीके से एक्सप्लेन करूँगा। और आप लोगों को मैं बता दे रहा हूँ जो अगली हमारे पास आने वाली है वीडियो, अगर हम लोगों को ये टॉपिक समाप्त हो जा रहा है, पर ये टॉपिक क्या हो जा रहा है, प्रॉफिट एंड लॉस समाप्त हो जा रहा है, तो हम लोग पढ़ने वाले हैं परसेंटेज। उसका मैं आप लोगों को एकदम बिल्कुल देसी तरीके से एकदम इजी वे में समझाने वाला हूँ। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आप लोगों से अगले वीडियो में। तब तक के लिए bye, take care, thank you so much for watching, thank you.